नमस्कार दोस्तों, pm kisan samman nidhi yojana की आठवीं किस्त को लेके अब इंतज़ार जो है समाप्त हो चुका है। दोस्तों आपको बता दें, सीटेट की जो आठवीं किस्त है उसको लेके जो इंतज़ार चल रहा था वो समाप्त हो चुका है और सीटेट की आठवीं किस्त की जो तारीख है, जो डेट है वो फिक्स हो चुकी है। आपको बता दें किस तारीख को जो है आठवीं किस्त का पैसा आएगा। और दोस्तों आठवीं किस्त में भी जो है बढ़ोतरी हो चुकी है। इससे पहले जो pm kisan sammanidhi yojana की अब तक जो सात किस्तें मिली है, यानी कि कुल चौदह हज़ार रुपये की जो राशि मिली है, वो चौदह हज़ार रुपये की राशि जो है आपको दो दो हज़ार रुपये की राशि के हिसाब से दी गई है। लेकिन अब जो है इस बजट में किसानों के लिए कुछ बड़ा ऐलान किया गया है और उसी में जो है pm kisan sammanidhi yojana की जो किस्त की राशि है उसमें भी बढ़ोतरी की गई है। अब तीन हज़ार की राशि आपको मिलेगी, दो हज़ार रुपये के बजाय अब आपको जो है तीन हज़ार रुपये की राशि मिलने वाली है। तो चलिए किस प्रकार से किस तारीख को जो है आठवीं किस्त का पैसा आएगा, किस प्रकार से किन किन किसानों को जो है ये पैसा मिलने वाला है, संपूर्ण जानकारी इस एक ही वीडियो में आज हम आपको बताने वाले हैं। तो दोस्तों pm kisan sammanidhi yojana के नए नए जो आवेदन है या फिर जितने भी लोग आठवीं किस्त के लिए एलिजिबल हैं, पात्र हैं, उनकी एक नई लिस्ट भी जो है जारी कर दी गई है। तो उस लिस्ट में भी आप किस प्रकार से अपना नाम चेक कर सकते हैं कि उस लिस्ट में आपका नाम है या नहीं है, ताकि आप सुनिश्चित कर सकें कि आपको आठवीं किस्त मिलेगी या नहीं मिलेगी। इसी के अलावा दोस्तों जिन लोगों का उस लिस्ट में नाम नहीं है तो वो कहाँ पे जो है उसमें संशोधन करा के किस प्रकार से उस लिस्ट में अपना नाम जुड़वा सकते हैं, संपूर्ण ए टू जेड जानकारी इस वीडियो में आज हम आपको बताने वाले हैं। बस आपको इस वीडियो में शुरू से लेकर आखिर तक बने रहना है। तो चलिए बिना किसी देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। और दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो इसी प्रकार से गवर्नमेंट की तमाम सरकारी योजनाओं की जानकारी हमारे यूट्यूब चैनल के माध्यम से देखना चाह रहे हैं तो अभी भी आपके पास टाइम है, जल्द से जल्द वीडियो के नीचे।
नमस्कार दोस्तों, आप सभी का Phle Dekho Phle Sikho यूट्यूब चैनल में स्वागत है। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज रेड सब्सक्राइब बटन को दबा के चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इसके साथ ही जो घंटे का आइकन है इसको भी दबा के ऑन कर ले लेटेस्ट वीडियो अपडेट के लिए।
जी हाँ दोस्तों, देख सकते हैं आप यहाँ पे pm kisan scheme 10 अप्रैल से खाते में आएंगे दो हज़ार रुपये, फटाफट पूरा कर ले ये काम। जी हाँ दोस्तों, pm kisan sammanidhi yojana की आठवीं किस्त की तैयारी कर ली गई है। रजिस्टर्ड किसान एक बार फिर से जो है अपना रिकॉर्ड चेक कर लें कि कहीं आपके अकाउंट में किसी भी प्रकार की कोई गड़बड़ी या कोई भी कमी तो नहीं है जिसकी वजह से आप जो है आठवीं किस्त का लाभ लेने से चूक जाएं। दोस्तों किसान आंदोलन के बीच मोदी सरकार ने एक बार फिर से किसानों के खाते में दो हज़ार रुपये की अगली किस्त भेजने की तैयारी की है। यानी कि ओवरऑल हम बात करें तो आठवीं किस्त जो है 10 अप्रैल 2021 को आनी शुरू हो सकती है। अब तक जो है किसानों को सात किस्तों का पैसा मिल चुका है, यानी कि सात किस्तों के माध्यम से दो दो हज़ार रुपये की हर किस्त के माध्यम से कुल चौदह हज़ार रुपये किसानों को मिल चुके हैं। दोस्तों इन चौदह हज़ार रुपये में से यानी कि इन सात किस्तों में से आपको अभी तक कितनी किस्तें मिली है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। इसी के अलावा दोस्तों हम बात करें तो आपको बता दें पिछले दो साल में केंद्र सरकार ने जो है ग्यारह पॉइंट छियासठ करोड़ किसानों को सीधे एक पॉइंट पंद्रह लाख करोड़ रुपए से अधिक की जो सहायता राशि है वो किसान तक किसानों के बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र की है। आप भी जो है अपना रिकॉर्ड जल्द से जल्द चेक कर सकते हैं। और दोस्तों, आप भी जो है आठवीं किस्त का पैसा आपको मिलेगा या नहीं मिलेगा, अगर इसका इंतज़ार कर रहे हैं तो आपको इस वीडियो में बने रहना है। हम आपको बताने वाले हैं कि किस तरीके से आप भी चेक कर सकते हैं कि लिस्ट में आपका नाम जुड़ा है या नहीं जुड़ा है। दोस्तों, pm kisan scheme के तहत केंद्र सरकार जो है दो दो हज़ार रुपये की तीन किस्तों के माध्यम से हर साल पैसा जो है ट्रांसफ़र करती है। इस बजट में इस स्कीम की जो राशि दो हज़ार रुपये थी, इसे भी बढ़ा के काफ़ी राज्यों में इसे चार हज़ार रुपये भी किया गया है। काफ़ी राज्यों में तीन हज़ार रुपये भी इसे कर दिया गया है। दोस्तों, हम बात करें, पहली किस्त एक दिसंबर से इकतीस मार्च के बीच में आती है, जबकि दूसरी किस्त जो है एक अप्रैल इकतीस जुलाई के मध्य में आती है और तीसरी किस्त एक अगस्त से लेके और तीस नवंबर के बीच में किसानों के खाते में ट्रांसफ़र की जाती है। तो दोस्तों, वहीं दिसंबर माह में जो पच्चीस या सत्ताईस दिसंबर को जो सातवीं किस्त आई थी, अब उस किस्त के बाद जो अगली किस्त है उसका टाइम हो चुका है, यानी कि एक अप्रैल से लेकर इकतीस जुलाई के बीच में कभी भी जो है आठवीं किस्त किसानों के अकाउंट में भेजी जा सकती है। तो दोस्तों, अभी जो है संभावना सबसे ज़्यादा व्यक्त की जा रही है कि 10 अप्रैल को जो है आठवीं किस्त का पैसा किसानों के अकाउंट में ट्रांसफ़र किया जा सकता है। हालांकि अभी ये जो डेट है ये कोई एग्जैक्ट फिक्स डेट नहीं है, लेकिन लगभग हम बात करें 90 परसेंट जो है, यानी कि यही संभावना बताई जाती है कि एक अप्रैल से लेके 15 अप्रैल तक, यानी कि अप्रैल के पहले सप्ताह में किस्त किसानों के अकाउंट में पहुंचा दी जाती है। लेकिन दोस्तों, किसी कारणवश से ये थोड़ा डिले भी हो सकता है, लेकिन दोस्तों पूरी पूरी संभावना ये है कि ये किस्त जो है 10 अप्रैल के समथिंग एक दो दिन आगे पीछे हो सकता है, लेकिन 10 अप्रैल तक ये किस्त जो है किसानों के अकाउंट में ट्रांसफ़र कर दी जाएगी। सातवीं किस्त के बारे में भी हमने आपको बताया था कि दिसंबर के अंत अंतिम तक जो है ये किस्त अकाउंट में ट्रांसफ़र कर दी जाएगी और उसी के मुताबिक जो है 25 या 27 दिसंबर को जो है किसानों के अकाउंट में सातवीं किस्त का पैसा पहुंच चुका था। तो हमारे चैनल पे आपको सबसे पहले सबसे सटीक जानकारी दी जाती है। दोस्तों, अगर आप भी एक ही जगह गवर्नमेंट की तमाम सरकारी योजनाओं की जानकारी देखना चाह रहे हैं तो वीडियो के नीचे रेड सब्सक्राइब के बटन को दबा के जल्द ही अभी वीडियो के नीचे सब्सक्राइब के बटन को दबा के चैनल को सब्सक्राइब और जानकारी पसंद आ रही हो तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर दें। दोस्तों, लेकिन आमतौर पर पैसा ट्रांसफ़र करने की प्रक्रिया में जो है लगभग दस दिन का टाइम लग जाता है, यानी कि सभी जगह जो है एक ही दिन किस्त नहीं पहुंच पाती है। तो दोस्तों, वैसे हम बात करें, आपको बता दें अब तक जो है इस स्कीम के तहत ग्यारह पॉइंट छियासठ करोड़ रजिस्टर्ड किसान जो है हो चुके हैं, यानी कि कागजात दुरुस्त जिन किसानों के हो चुके हैं, ग्यारह पॉइंट छियासठ करोड़ किसानों को जो है अब आठवीं किस्त का लाभ मिलने वाला है। इसलिए आप भी जो है अपना रिकॉर्ड चेक कर लें ताकि आगे जो आठवीं किस्त का पैसा आएगा उसको किसी भी प्रकार से आपके अकाउंट में कोई भी गड़बड़ी हो, इसका आप पहले ही अंदाज़ा लगा लें, पहले ही पता कर लें। ये किस प्रकार से आप पता करेंगे कि आपके अकाउंट में आठवीं किस्त का पैसा आएगा नहीं आएगा, लिस्ट में आपका नाम जुड़ा है या नहीं जुड़ा है। तो इसके लिए आपको क्या करना है दोस्तों, इसके लिए आपको जो है गूगल का न्यू पेज ओपन करना है और इसके सर्च बार में आपको टाइप करना है P M Kisan dot G O V dot in. जी हाँ दोस्तों, आपको टाइप करना है P M Kisan dot G O V dot in. आप इस तरीके से जैसे ही टाइप करेंगे तो आप जो है पीएम किसान सम्मान निधि योजना की जो ऑफिशियल वेबसाइट है, यानी कि प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना की जो ऑफिशियल वेबसाइट है, यहाँ पे आप आ जाएंगे। दोस्तों पीएम किसान सम्मान निधि योजना में एक नया ऑप्शन भी जुड़ा है जिसके बारे में आपको मैं नेक्स्ट वीडियो में जानकारी उपलब्ध करा दूंगा। Need help ask N I double C I, यानी कि इसका मतलब क्या है, इसके बारे में मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में जानकारी प्रोवाइड करा दिया है मैंने, और इसके बारे में विस्तार से भी जानकारी आपको नेक्स्ट वीडियो में मैं देने वाला हूँ। तो इसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो दोस्तों लिस्ट में अपना नाम चेक करने के लिए आप जैसे नीचे आएंगे तो यहाँ पे आपको जो है एक ऑप्शन दिखाई देगा बेनिफिशरी लिस्ट। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये बेनिफिशरी लिस्ट वाला ऑप्शन आपको दिखाई देगा। फार्मर कॉर्नर वाले ऑप्शन में आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। जैसे ही दोस्तों आप इसके ऊपर क्लिक करते हैं तो आपके सामने इस तरीके से यहाँ पे नेक्स्ट पेज ओपन होगा, जिसमें आपको कुछ नहीं करना। यहाँ पे आपको अपने स्टेट का नाम सेलेक्ट करना है, यहाँ पे आपको अपने डिस्ट्रिक्ट, अपने ज़िले का नाम भरना है, यहाँ पे सब डिस्ट्रिक्ट, यहाँ पे ब्लॉक और यहाँ पे आपको विलेज का नाम भरना है और आपको गेट रिपोर्ट के ऊपर क्लिक करना है। तो जैसे मैं यहाँ पे एग्जाम्पल के तौर पे एक राज्य का नाम यहाँ पे आपको समझाने के तौर पे मैं यहाँ पे आपको बता देता हूँ आपको क्या करना है। दोस्तों ये पूरी डिटेल आप अपनी करेक्ट भर सकते हैं। करेक्ट भरने के बाद आपको यहाँ पे गेट रिपोर्ट के ऊपर क्लिक करना है। जैसे आप गेट रिपोर्ट के ऊपर क्लिक करेंगे तो दोस्तों आपके सामने जो है यहाँ पे, तो दोस्तों जैसे आप गेट रिपोर्ट के ऊपर क्लिक करेंगे, गेट रिपोर्ट के ऊपर क्लिक करते ही जो है आपके सामने इस तरीके से यहाँ पे देख सकते हैं उस गांव के सभी किसानों की लिस्ट आ जाएगी, जिन किसानों का नया नाम जुड़ा है, जिनका यानी कि जिनके में गलती थी, जिन्होंने अपडेट करवाया है, सभी की लिस्ट यहाँ पे अपडेट हो चुकी है। तो दोस्तों ये लिस्ट, लिस्ट जो है रोजाना अपडेट होती रहती है, तो आप इसे रोजाना चेक कर सकते हैं जब तक आठवीं किस्त नहीं मिलती है। तो दोस्तों इस लिस्ट को आप जो है चेक करते रहें। यहाँ पे आप इस लिस्ट में जो है अपना नाम आप चेक कर सकते हैं। अगर इस लिस्ट में आपका नाम है तो दोस्तों आप निश्चिंत रहिएगा, आपको जो है पीएम किसान सम्मान निधि योजना की जो अगली किस्त है वो आपको मिलने वाली है। तो दोस्तों ये थी पीएम किसान सम्मान निधि योजना को लेकर बड़ी अपडेट, जिसके बारे में आज इस वीडियो में हमने आपको अवगत कराया है। दोस्तों अगर आपको जानकारी अच्छी लगी हो, वीडियो अच्छा लगा हो और जानकारी पसंद आई हो, जानकारी से आप संतुष्ट हैं तो ये आप इस वीडियो को लाइक करें और दोस्तों इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा किसान भाइयों तक शेयर करें ताकि हर किसान तक की जानकारी पहुंच सके। और दोस्तों अगर अभी भी आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों जल्द से जल्द हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके हमारे चैनल के साथ जुड़े, क्योंकि जल्दी हमारी जो फैमिली जो है छः लाख लोगों की होने वाली है। छः लाख होते ही हम गिवे करेंगे फिर से, जिस तरीके से पाँच लाख के ऊपर गिवे किया था, छः लाख होते ही हम गिवे करेंगे, जिसमें आप जो है इनाम भी जीत सकते हैं।